नमस्कार बच्चों, मैं Sangita Bhalerao मैडम, कक्षा छठवीं बी और सी के बच्चों को गणित पढ़ा रही हूँ। देखो बच्चों, पिछले वीडियो में हम लोगों ने आ, किस तरह से स्तंभालेख खींचा जाता है इसका अध्ययन कर चुके हैं। अभी इस पर आधारित हम लोग प्रश्न संग्रह उन्नीस जो है वो हल करने वाले हैं। अभी देखो प्रश्न संग्रह उन्नीस में पहला प्रश्न दिया है, एक गांव के कुछ परिवार प्रमुखों के नाम तथा उनके परिवार द्वारा एक दिन में उपयोग में किए जाने वाले पीने के पानी की मात्रा दी गई है। दी गई जानकारी के आधार पर स्तंभालेख तैयार करो और उसका पैमाना दिया है वाई अक्ष पर एक सेंटीमीटर बराबर दस लीटर। अभी इसमें दिए हैं नाम, पहले परिवार के प्रमुखों के नाम और उन्होंने एक दिन में कितने पानी का उपयोग किया है वो दिया है। तो सबसे पहले रमेश, उन्होंने तीस लीटर पानी का उपयोग किया है। शोभा, उन्होंने साठ लीटर पानी का उपयोग किया है। अयूब, इन्होंने चार चालीस लीटर पानी का उपयोग किया है। जूली, इन्होंने पचास लीटर पानी का उपयोग किया है और राहुल, इन्होंने पचपन लीटर पानी का उपयोग किया है। तो ये हमें यह जानकारी दी है और इस जानकारी का उपयोग करके हमें स्तंभालेख बनाना है। अभी देखो ये जो पूरा प्रश्न है, ये प्रश्न और उसके बाद ये जो जानकारी दी जाती है, तो ये आप लोगों को सबसे पहले अपने कॉपी में जो यहाँ पर लकीरों वाला पेज जो होता है, इस पर ये प्रश्न पहले लिख लेने का है और लिखने के बाद इस जानकारी का उपयोग यहाँ के प्रश्न का उपयोग करके आप लोगों को यहाँ पर स्तंभालेख खींचना है। तो देखो अभी इस जानकारी का उपयोग करके स्तंभालेख किस तरह से खींचा जाता है यह हम लोग देखने वाले हैं। अभी देखो स्तंभालेख खींचते समय मैंने आपको पहले ही बताया था कि आपको पहले ये जो देखो नीचे से ये आड़ी लाइन, आड़ी रेखा यानी एक्स अक्ष जो है उसको इस तरह से खींचना है पट्टी और पेंसिल का उपयोग करके। उसके बाद ये जो खड़ा जो रहेगा इसको भी बाएं साइड से, बाएं अपने पेज के बाएं साइड से एक सेंटीमीटर का जो कॉलम है वो छोड़कर यहाँ पर ये वाई अक्ष जो है वो खींच लेने का है। तो इस तरह से देखो मैंने बिल्कुल पेंसिल जो है वो बिल्कुल शार्प की है, नुकीली की है, जिससे हम लोगों ने ये एक्स और वाई अक्ष खींचने का है। इसको एक्स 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 नाम देने का है, यहाँ पर वाई नाम देने का है और यहाँ पर दोनों का प्रतिच्छेदन बिंदु जीरो, तो उसको यहाँ पर ओ नाम देने का यानी ओरिजिन। उसके बाद हमें अभी पहले सबसे पहले पैमाना लिखने का है, क्योंकि अगर पैमाना नहीं लिखा तो आप लोगों का स्तंभालेख जो है उसको शून्य मार्क्स मिलेंगे, क्योंकि पैमाने के सिवा आपको मार्क्स नहीं मिलने वाले, इसलिए पैमाना बहुत आवश्यक होता है। और पैमाना हमें अपने प्रश्न में भी दिया है, यहाँ पर जो पैमाना दिया है वही पैमाना हमें यहाँ पर लिखने का भी है और वो लेने का भी है। तो देखो पैमाना है वाई अक्ष पर एक सेंटीमीटर बराबर दस लीटर। तो अभी देखो यहाँ पर वाई अक्ष पर एक सेंटीमीटर मतलब देखो शून्य से लेकर ये एक सेंटीमीटर हो गया, तो यहाँ पर दस लीटर। तो उसके बाद फिर से यहाँ पर दस से लेकर आगे बीस तक एक सेंटीमीटर। तो इस तरह से हमें ये पैमाना लेने का है। तो अभी पैमाना लेते समय यहाँ तो पैमाना, लेकिन प्रश्न में हमें कहाँ तक जाने का है, तो देखो यहाँ पर सबसे बड़ा नंबर कौन सा है, तो पचपन लीटर। तो हमें ये सॉरी साठ लीटर। तो हमें ये जो स्तंभ है कम से कम सत्तर तक हमें लिखने का है। तो देखो यहाँ पर हर एक सेंटीमीटर पर मैंने दस, बीस, तीस, चालीस, पचास, साठ, सत्तर सत्तर तक मैंने यहाँ पर ले लिया है। अभी यहाँ पर लिखने का है, क्या है पीने के पानी की मात्रा लीटर में। तो यहाँ पर ये पीने के पानी की मात्रा वाई अक्ष पर दिखाई है और उसके बाद परिवार के प्रमुखों के नाम वो हमें एक्स अक्ष पर दिखाने हैं। तो सबसे पहले रमेश रमेश ने कितना पानी यूज़ किया था? तो देखो रमेश ने तीस लीटर पानी यूज़ किया है। तो इसीलिए हमें देखो यहाँ पर दस, बीस, तीस, तो यहाँ पर इस तरह से पट्टी और पेंसिल से हमें यहाँ पर स्तंभ खींचना है और खींचने के बाद यहाँ पर दो स्तंभों में बिल्कुल समानांतर होना चाहिए। उसके बाद है शोभा, शोभा ने कितना पानी उपयोग में लाया है? साठ लीटर। तो इसीलिए यहाँ पर देखो साठ कहाँ आते हैं? दस, बीस, तीस, चालीस, पचास, साठ यहाँ पर आ गए हैं। तो यहाँ पर देखो पट्टी और पेंसिल से भी ये बराबर खींचने का है। उसके बाद अयुब, अयुब ने कितना पानी यूज़ किया है? चालीस लीटर। तो यहाँ पर भी देखो इस तरह से ये चालीस जो है यहाँ पर मार्किंग करके लिखने का है। उसके बाद जूली, जूली ने कितना पानी उपयोग में लाया है? तो पचास लीटर। तो देखो यहाँ पर चालीस के बाद ये पचास का इधर है मार्किंग किया गया। तो देखो यहाँ पर पचास लीटर। और उसके बाद राहुल, राहुल ने कितना किया है? पचपन लीटर। तो यानी ये पचास और ये देखो ये फीट की लाइन जो है ये पाँच की है, तो पचास और पाँच पचपन। तो इसीलिए बराबर पट्टी और पेंसिल से यहाँ पर ये मार्किंग करनी है, निशान करना है और फिर उसको राहुल यहाँ पर ये स्तंभ जो है वो खींचने का है। तो इस तरह से हम लोगों ने ये स्तंभालेख जो है वो खींचा है। तो आपको प्रश्न, ये जो लिखित वाला पेज है यहाँ पर प्रश्न लिखने का है और यहाँ पर पेंसिल से देखो आलेख पेपर पर पूरा काम पेंसिल से करना है, पेन का उपयोग नहीं करना है। तो इस तरह से ये आलेख बनाने का है। और फिर आप लोगों को आगे वाले प्रश्न जो है ये यहाँ पर जो बाकी के जो है प्रश्न संग्रह उन्नीस के, प्रश्न संग्रह उन्नीस के प्रश्न दूसरा और प्रश्न चौथा, ये दोनों गणित जो है वो आप लोगों को इसी प्रकार इस आलेख की कॉपी में हल करना है। धन्यवाद।